नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सकें। आज दिनांक है तेरह मई सन दो हज़ार चौबीस, विक्रम संवत दो हज़ार इक्यासी चल रहा है। वैशाख मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की षष्ठी है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पुनर्वसु नक्षत्र सुबह ग्यारह बज के चौबीस मिनट तक है, आगे पुख्य नक्षत्र है। योग शूल है सुबह सात बज के चालीस मिनट तक, आगे गंड योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है। लौकिक दृष्टि से, यानी कोई अगर बिजनेस डील कर रहे थे, कोर्स में एडमिशन ले रहे थे, नई नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे थे, आज के दिन को टाल दीजिएगा। करण कौलव है, दोपहर बाद दो बज के तेईस मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पाँच बज के चालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के छः मिनट का है। आज का राहु काल सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे के बीच रहेगा, पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। शुभ कार्य, लंबी यात्रा नहीं करते, लेकिन सुबह का राहु काल है तो भगवती का नाम स्मरण करें ताकि जन्म पत्रिका में जो राहु के दोष हैं वो शांत हो जाएं। अभिजीत मुहूर्त आज दिन में ग्यारह बज के छप्पन मिनट से दोपहर बारह बज के पचास मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के पचास मिनट, दोपहर एक बज के तैंतालीस मिनट, दोपहर बाद तीन बज के इकतीस मिनट और चार बज के पच्चीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश ये कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आपको पूर्व की यात्रा करनी है तो इसका परिहार करें। परिहार इस प्रकार होगा कि पूर्व में एक दर्पण रखें, उसमें अपना मुख देखें, पांच कदम पीछे चलें और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का नाम लें और फिर ये यात्रा करें तो यात्रा बहुत सुंदर रहेगी, कार्य सिद्ध होगा, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी कंपैरेटिवली आज के दिन का सबसे अच्छा समय है सुबह नौ बज के दस मिनट से सुबह दस बज के चालीस मिनट तक, फिर दोपहर बाद दो बज के दस मिनट से शाम सात बजे तक। आज की चंद्र राशि दर्शकों कर्क है, यानी चंद्रमा अपनी स्वयं राशि कर्क में गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को भावनात्मक उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। वहीं वृष राशि वाले अपनी माता और बहन से पाएंगे आशीर्वाद और सपोर्ट। मिथुन राशि वाले आज अपने मधुर व्यवहार के लिए जाने जाएंगे और कर्क राशि वाले अपनी अति भावुकता पर नियंत्रण रखें और अपने आप को एक सॉफ्ट टारगेट ना दर्शाएं। सिंह राशि वाले ध्यान रखें कि आज ऐशो आराम में बहुत ज़्यादा खर्चा ना हो जाए। वहीं कन्या राशि वालों की कोई ना कोई मनोकामना अचानक से पूरी होती हुई दिख रही है। तुला राशि वाले ऐसे लोग जो राजनीति या जन सेवा से जुड़े हैं उनके लिए योग कारक दिन है। वहीं वृश्चिक राशि वाले भाग्य से पाएंगे एक ठोस नई शुरुआत।
धनु राशि वाले हृदय संबंधित समस्या और यूरिन इन्फेक्शन के प्रति सावधान रहें और मकर राशि वाले साझेदारी के कार्यों में लाभान्वित होते हुए दिख रहे हैं। कुंभ राशि वाले ध्यान रखें कि आज ससुराल वालों से कोई विवाद ना हो जाए। वहीं मीन राशि वाले आज बहुत ही समझदारी से कोई महत्वपूर्ण मसला सुलझा लेंगे। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, कहते हैं डिप्रेशन से बाहर आना है या मानसिक शांति चाहिए तो किसी साधु संत की सत्संगति में जाइए। जो इस लोक और संसार में रमा है या कहें बंधा है, उससे अपनी समस्या कहने से आपको समाधान भले ही मिल जाए लेकिन शांति नहीं मिलेगी। शांति के लिए उनके पास जाना होगा जो संसार के माया जाल से परे होकर निर्विकल्प भाव से भगवती के लीला विलास को देख पाते हैं। इसलिए साधु संगति बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस पर शास्त्र यूँ कहते हैं कि चंदनम शीतलम लोके चंदनादपि चंद्रमः चंद्र चंदन योर मध्ये शीतला साधु संगति। यानी कि चंदन से संसार में सबसे अधिक शीतलता और शांति प्राप्त होती है। इससे ज़्यादा शीतल और शांत कुछ भी नहीं है संसार में। लेकिन कहते हैं कि चंद्रमा में चंदन से भी अधिक शीतलता और शांति होती है, परंतु वास्तव में सत्संगति या साधु संगति ही सबसे अधिक शीतलता, शांति और समाधानी जीवन देने वाली हुआ करती है। इसलिए जब भी परेशानी में हो तो किसी अच्छे संत के पास जाके बैठें। आपको अपनी समस्या कहने की आवश्यकता भी नहीं है। आप कुछ देर बैठेंगे, आपको आपके प्रश्नों के उत्तर उनकी वाणी से मिल जाएंगे। वो किसी और को भी समझा रहे होंगे तो आपको अपनी समस्या का समाधान मिलेगा। वो सुनिए और उठ के आ जाइए। तो दर्शकों, ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान आपको देते हैं, जिन्हें करके असफलता को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर आप दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सभी लोग पांच प्रकार के पौधे किसी मंदिर के पास लगाएं और सवा किलो गौ माता का घी अपने सिर पर से सात बार उतारा करके किसी अखंड ज्योति में अर्पित करें। साथ ही आज अपनी माता को कुछ श्रृंगार सामग्री या मिठाई अवश्य भेंट करें। ये सब करेंगे तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर शुभ रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब चल रही हो, रोजगार को लेकर परेशानी बनी हो या फिर कितना भी प्रयास करने के बाद भी धन लाभ नहीं होता हो, तो ऐसी किसी भी स्थिति में अगर आप फंस चुके हैं तो एक बहुत ही सटीक उपाय है जिससे ये स्थिति बहुत जल्दी सुधर जाती है। इसके लिए करना सिर्फ ये है कि एक लकड़ी की चौकी पर एक लाल वस्त्र बिछाएं, उस पर माता लक्ष्मी का चित्र स्थापित करें। चौकी के चारों तरफ एक एक ढेरी चावल और मूंग की बनाएं। चावल की ढेरी पर एक रुपये का सिक्का रखें, मूंग की ढेरी पर एक एक सुपारी रखें।
माता के सामने उड़द और चावल की तीन तीन ढेरी बनाएं। उड़द की ढेरी पर हल्दी की गांठें रखें, चावल की ढेरी पर गोमती चक्र रखें। दीपक प्रज्वलित करें शुद्ध गौघृत का, जिसमें लाल बत्ती हो, और फिर भगवान गणेश जी का पूजन करें। उनसे बिना विघ्न के ये सारी साधना पूजन संपन्न होने का वर मांगे। फिर माता लक्ष्मी जी का पंचोपचार से पूजन करें। प्रसाद में खीर का भोग लगेगा। पैंतालीस मिनट फिर आप इस मंत्र का जप कर लें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, माला नहीं लेनी है, गिनना नहीं है। पैंतालीस मिनट सतत जाप करना है। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। फिर से समझते हैं, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। तीन दिन इस प्रकार पूजन करें, साधना संपन्न करें। सारी सामग्री को एक लाल वस्त्र में बांधकर अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। बहुत ही जल्दी आपकी आर्थिक स्थिति पूरी तरीके से बदल जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं। भगवती कृपा निश्चित रूप से होती है। ऐसी दर्शकों जिनके कोई अपने घर के सदस्य या प्रियजन पर कोई संकट आया हुआ हो, चाहे वो ग्रह पीड़ा से निर्धनता असफलता हो या कोई गंभीर पुराने रोग क्यों ना हो, ऐसी स्थिति में त्रिअक्षरी लघु मृत्युंजय मंत्र अनुष्ठान से आप बड़ी से बड़ी समस्या से बाहर आ सकते हैं। इसके लिए आज आप शिवालय जाएं, पंचोपचार से गणेश जी शिव जी का पूजन करें और ओम जूम सह ओम जूम सह इस मंत्र की ग्यारह माला का जाप नित्य तब तक करें जब तक वो संकट टल ना जाए। बहुत ही जल्दी, बहुत ही शीघ्रता से आप देखेंगे हर प्रकार की समस्या से आप बाहर आएंगे, या किसी और के लिए कर रहे हैं तो उनकी समस्या भी शांत होगी। तो ये थे दर्शकों आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामना पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक भोजराज जी की। चौदह अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी का इनका जन्म है, सुबह सात बज के उनचास मिनट जोधपुर। उनका प्रश्न है, अच्छा समय कब से आएगा? देखिए भोजराज जी, आपका सिंह लग्न है, मेष राशि है, लग्न में शनि राहु की युति है, बारहवें भाव में चार ग्रहों की युति है। ये आपकी परेशानी का बहुत बड़ा कारण है। तो एक तो आप घर से बहुत दूर जाके बसिए, क्योंकि घर के आसपास आपका भाग्योदय नहीं है। राहु और शनि की जो प्रेत दोष है इसकी शांति करवाइए। अभी अच्छा समय आने में आपको पाँच वर्ष का वक्त और लगेगा। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे पास मोहित शर्मा जी की, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे का इनका जन्म है, रात्रि एक बज के बावन मिनट, अजमेर। लव मैरिज और अरेंज्ड इनका प्रश्न है। देखिए मोहित जी, आपका वृष लग्न है, सिंह राशि है, लग्न में स्व राशि का शुक्र और चतुर्थ में चंद्रमा बैठा है। ये आपको भावुक, कल्पनाशील और एक प्रेमी व्यक्ति हृदय का बनाता है। तो आपकी पत्रिका में प्रेम विवाह के योग नहीं है, इसलिए आप अरेंज मैरिज की तरफ ही आगे बढ़े। अरेंज मैरिज होगी, वैवाहिक जीवन सुखद बीतेगा। आज की तीसरी पत्रिका ये है हमारी दर्शक शिप्रा जी की, नौ अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, दोपहर एक बज के एक minute, Delhi. Married life issues कब खत्म होंगे, इनका प्रश्न है। देखिए शिप्रा जी, आपकी धनु लग्न कुंभ राशि की जन्म पत्रिका, सप्तम में केतु मंगल का विच्छेद कारक योग है, ये समस्या उत्पन्न होनी थी। हालांकि केतु मंगल का जाप, शांति हवन आदि करवा लेने से, गुरु के जप करवा लेने से और एक पुखराज गले में पहन लेने से आप इस समस्या से बाहर निकल आएंगे निश्चित रूप से।
तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।